फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Examzest में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जिसका आपको बेसब्री से इंतज़ार था, UPSI ke dv/pst का जो एडमिट कार्ड है वो जारी किया जा चुका है। और जो पहली लिस्ट आई है dv/pst के लिए, उसके अंदर 8300 समथिंग कैंडिडेट हैं और ये जो dv/pst है ये 25 से 28 तारीख तक आपका चलेगा। तो इनके एडमिट कार्ड जो हैं जारी किए जा चुके हैं। जो कैंडिडेट क्वालिफाई हैं और उनके एडमिट कार्ड अभी तक नहीं आए हैं, उनके एडमिट कार्ड कब तक आ जाएंगे और आपके जो रनिंग है उसकी डेट आपकी क्या होगी और कितने बच्चे क्वालिफाई हो सकते हैं, कितने बच्चे क्वालिफाई नहीं हो सकते और कितने क्या क्या क्वाल क्या क्या डॉक्यूमेंट जो हैं आपको लेके जाने हैं और कितनी कॉपी ले, लेके जानी है और क्या क्या अटेस्टेड कराना है और क्या अटेस्टेड नहीं कराना है, इस वीडियो में मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम लिस्ट की अगर बात करते हैं तो लिस्ट देख लेते हैं लिस्ट किस तरीके से आई है। तो लिस्ट जो है आप देख सकते हैं, ये रोल नंबर वाइज जो है लिस्ट आई है, ये आप देख सकते हैं। इस तरीके से लिस्ट जारी हुई है और 27/4 को dv/pst की इनकी डेट है। और लास्ट में हम चलते हैं, दो सौ उन दो सौ नौ इसके अंदर पेज हैं और 209 पेज के अंदर यानी कि सबकी जो dv/pst है वो अलग-अलग दिन है। देखिए 28 तारीख है और इसके अंदर जो टोटल कैंडिडेट हैं 8325 कैंडिडेट इसके अंदर टोटल जो हैं बुलाए गए हैं, इन्होंने जो बुलाए हैं। अब मैं बात करता हूँ, इसके अंदर तीन कैटेगरियाँ बनी हुई है। कैटेगरियाँ क्या बनी हुई हैं, एक तो ये आपका रोल नंबर है, फिर ये आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है, कैंडिडेट नेम है, फिर फादर नेम है, फिर ये डोमिसाइल आपका यूपी का है या नहीं है, फिर मेल या फीमेल है, और आपका dv/pst जो होना है उसकी लोकेशन बताई गई है, और फिर dv/pst का आपका सेंटर दिया गया है। इसके अलावा एडमिट कार्ड के अंदर भी ये सारी चीज़ें आपके मेंशन हैं। अगर आपने एडमिट कार्ड अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डायरेक्ट लिंक है, वहाँ से जाकर एडमिट कार्ड इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। अब मैं अगर दूसरी लिस्ट के बारे में बात करता हूँ, इसके अंदर मैं आपको दूसरी लिस्ट अगर दिखाता हूँ, ये रोल नंबर वाली लिस्ट थी। दूसरी लिस्ट अगर हम देखते हैं तो इन्होंने ये सीरियल वाइज लगा रखी है। इसके अंदर सबसे पहले 25 है, फिर उसके बाद जो है इसका लास्ट में अगर हम चलते हैं 209 पेज हैं इसके अंदर भी।
दो सौ नौ पेज हैं, आठ सौ आठ हज़ार तीन सौ पच्चीस कैंडिडेट इसके अंदर भी हैं आपके। और हम देख लेते हैं ये दोनों सेम लिस्ट है या अलग-अलग है। तो विशाल इसके अंदर लास्ट है DV/PST की डेट वाली जो लिस्ट है आपकी। और दूसरी देख लेते हैं रोल नंबर के लिए जो इसकी लिस्ट आई है, रोल नंबर वाइज जो लिस्ट है उसमें देख लेते हैं हम एक बार जाके क्या बनता है। रोल नंबर वाली लिस्ट जो है वो ये है, दो सौ नौ पेज खुलने में। तो ये जो लिस्ट है ये अलग है, आप इसके अंदर देख सकते हैं। इसके उसके अंदर वहाँ पे विशाल था लास्ट और यहाँ पे इसके अंदर ये था, क्योंकि ये सीरियल वाइज नहीं है, ये रो, रोल नंबर वाइज है और जो वो है वो सीरियल वाइज लगी हुई है। अब हम बात करते हैं कि आपको डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या चाहिए। डॉक्यूमेंट्स की अगर मैं बात करता हूँ, ये मेरे पास एक कैंडिडेट का रोल नंबर है, इसमें आप देख सकते हैं इनका जो DV/PST है वो सत्ताईस अप्रैल को इनका DV/PST है। और डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या चाहिए मैं आपको बता देता हूँ। पहले तो आपको DV/PST अगर आठ बजे लिखा हुआ है सुबह, तो वहाँ कोशिश करिएगा कि आप सात बजे तक आप वहाँ तक पहुँच जाएँ, लेट ना हो बिल्कुल भी। मैं सारी चीज़ें आपको पढ़ के बता देता हूँ। इंस्ट्रक्शन में इन्होंने हिंदी इंग्लिश दोनों में दिया हुआ है। इसके अंदर दिया हुआ है date time and place mention on your admit card for document verification and physical standard test will not be change in normally circular, यानी कि चेंज नहीं होगा, यही रहेगा। अगर आप इस तारीख को पहुँचते हैं तो ठीक है, वरना आप फेल कर दिए जाएंगे। <clears throat> दूसरे पॉइंट में इन्होंने क्या लिखा हुआ है, the document verification and physical standard test is one of the stage recruit process. Your candidate can be cancelled at any stage if it is not found to conform with service rule and advertisement issued by the Uttar Pradesh. यानी कि इन्होंने कहा है कि जो इनकी रिक्वायरमेंट थी अगर उसके अलग कुछ भी चीज़ पाई जाती है तो कैंडिडेट को वहीं निकाल दिया जाएगा। इसके अंदर तीसरे पॉइंट में क्या लिखा हुआ है, क्वालिफि-, qualifying in document verification state does not mean that you are finally selected. यानी कि जो DV/PST में सिलेक्ट हो जाएंगे उनका मतलब ये नहीं कि वो फाइनली सिलेक्टेड हो गए, क्योंकि उसके बाद एक स्टेज जो ट्रेनिंग की स्टेज है आपकी वो बची रहेगी। <clears throat> Selection of candidate is based on the final merit, यानी कि ट्रेनिंग के बाद भी एक फाइनल मेरिट, मेरिट लिस्ट लगेगी आपकी, वहाँ पर आपको देखा जाएगा कि आपके मेरिट लिस्ट से ज़्यादा मार्क्स हैं तो आपको फाइनली सिलेक्शन दे दिया जाएगा। Original record will be verified by the appointing authority before giving the appointment letter. ये तो ये है कि आप चेक करेंगे ये कि आपका जो भी डॉक्यूमेंट है वो लीगल है या नहीं है। In case of original category certificate is not produce at the time of document verification per your detail mentioned in the application form, it generally general category, यानी कि ये कैटेगरी का आपका सर्टिफिकेट इसके अंदर चाहिएगा। पाँचवें में नो ट्रैवल अलाउंस, यानी कि कहीं भी आपका जो एडमिट कार्ड में DVPST की डेट आपकी आई है वहाँ आपको खुद जाना पड़ेगा, उनका ट्रैवल अलाउंस जो है वो डिपार्टमेंट नहीं देगा, आपको खुद से पे करके जाना पड़ेगा। It's mandatory to bring original photo ID card, यानी कि आपको ओरिजिनल आधार कार्ड या फ़ोटो आईडी कार्ड लेके जाना है जो आपने एग्ज़ाम के वक्त भी दिया था, और आधार कार्ड भी चल सकता है, पैन कार्ड भी चल सकता है। Without original photo ID card and admit card candidate will not be allowed to document verification, यानी कि अगर आपके पास एडमिट कार्ड नहीं हुआ और आपके पास डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं हुआ, आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं होगा अगर आपके पास ओरिजिनल आधार कार्ड नहीं हुआ तो। सेवन्थ पॉइंट में क्या लिखा है, please affix a passport size photograph in the space of provided in the admit card. Admit card के बगल में एक इस तरीके का बॉक्स बना हुआ है, वहाँ वहाँ पे आपको एक फ़ोटो चिपकानी है, रंगीन फ़ोटो। एट पॉइंट में लिखा हुआ है, this admit card duly signed by the candidate will the submitted at the time of document verification, यानी कि इस पर साइन करने होंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद कैंडिडेट को खुद। अब ये आ जाता है कि आपको डॉक्यूमेंट्स में क्या-क्या चाहिएगा, व्यक्तिगत दस्तावेज में आपको क्या-क्या चाहिएगा। एप्लीकेशन फॉर्म, जो आपने फॉर्म भरा था उस वो अगर आपके पास है तो वो आपको लेके जाना पड़ेगा। फॉर्म भरते समय जो पहले फॉर्म भरा होगा आपने, UPSI का जब फॉर्म निकले थे वो फॉर्म लेके जाना होगा आपको। पासपोर्ट साइज फ़ोटो लेके जानी है, दो colour photo identity, identity proof के लिए आपको आधार कार्ड लेके जाना होगा, और document verification checklist, document verification present with the admit card भी लेके जाना होगा, जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपका एडमिट कार्ड जनरेट हुआ है। और इसके अंदर हम बात करते हैं डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए। दसवीं की मार्कशीट चाहिए आपको, बारहवीं की मार्कशीट चाहिए, और उसके साथ अगर आपने कोई और इक्विवेलेंट डिग्री या कोर्स कर रखा है तो वो भी चाहिएगा। फिर ग्रेजुएशन या उसके साथ अगर आपने कुछ और कर रखा है तो वो भी चाहिएगा। सर्टिफिकेट चाहिएगा। और क्या इसमें क्या क्या है, original marksheet along with its photocopy attested by gazetted officer, यानी कि आपका जो आपको ओरिजिनल तो लेके ही जाना है, लेकिन जो आप फोटोकॉपी लेके जाएंगे, एक सेट सब डॉक्यूमेंट्स का बना के लेके जाएंगे, उनको आप गजेटेड ऑफिसर से अटेस्ट कराकर लेकर जाएंगे। और ये गजेटेड ऑफिसर आपका कौन होगा, जो आपका बारहवीं क्लास का प्रिंसिपल होता है, उससे आप अटेस्ट करा कर लेके जा सकते हैं अगर जहाँ से आपने बारहवीं पास की है।
ग्रेजुएशन का भी वही अटेस्ट करके देगा। और science graduate for FSSC post जो इस पोस्ट के लिए हैं वो भी अटेस्ट करा कर देंगे डॉक्यूमेंट्स। और अगर मैं बात करता हूँ कैटेगरी सर्टिफिकेट की, तो एससी सर्टिफिकेट जो है ओरिजिनल कैटेगरी सर्टिफिकेट लेके जाना होगा आपको इन द प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट। जो फॉर्मेट इन्होंने दिया था उसके आधार पर ही आपका जो है एससी सर्टिफिकेट वैलिड किया जाएगा और उसको भी फोटोकॉपी को आपको अटेस्ट कराना होगा। इसी प्रकार से एससी सर्टिफिकेट को भी आपको अटेस्ट कराना होगा और इन्होंने फॉर्मेट पहले ही बता दिया था कि इस फॉर्मेट में आपका होना चाहिए। ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए भी सेम ही है और एक्स सर्विसमैन के लिए भी इन्होंने जो एक्स सर्विसमैन है उनको NOC with its photo copy attested लिए बायो गजेटेड ऑफिसर से लेके आनी होगी। यानी कि अगर आपके पास ये डॉक्यूमेंट सब हैं तो आप बिना किसी डर के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए चले जाएंगे, आप पास हो जाएंगे। और अगर कि, किसी के पास प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन डॉक्यूमेंट हैं जैसे कि territory army certificate, national cadet corps, O level certificate equivalent हैं, तो ये भी आप लेके जा सकते हैं। और आप वहाँ पर वेल एजुकेटेड की तरह मत जाइए कि जीन्स पहन कर आप चले गए, क्योंकि आपका डीवी के साथ साथ पीएसटी भी होना है। तो आप एक इजी लुक में जाइए, अपना लोअर पहन कर जाइए और जूते पहन कर जाइए, क्योंकि आपके सब उतरवाने के बाद ही आपका जो है वज़न या जो आपकी लंबाई चौड़ाई है वो मापी जाएगी। तो आप ये नहीं कि जीन्स में चले गए, दाढ़ी बढ़ाकर चले गए, तो ध्यान रखिएगा वो चीज़ सब नोट करते हैं और वो आपको कभी भी फेल कर सकते हैं। तो आप ये बचकाना हरकत ना करें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक करके, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you.